Jabar जी, आप उत्तराखंड को लेकर क्या कहेंगे? धामी ने सब कुछ मैनेज कर लिया, धामी के चेहरे में कुछ नया बदलाव आया ये उत्तराखंड BJP में, जिसके लिए धामी भी जिम्मेदार है।
देखिए, अगर ये पोल ऑफ पोल्स रहते हैं ऐसे ही और ये रिजल्ट में तब्दील होते हैं तो ये बड़ी बड़ी जीत होगी धामी के लिए, क्योंकि इतने चेंजेस हम सभी स्पीकर्स पैनल पे कह रहे हैं कि इतने चेंजेस हुए और जो के हुए भी हैं, तो उस स्थिति में छः महीने के लास्ट के छः आठ महीने में उन्होंने जो है उसको कंट्रोल किया।
हम्म हम्म
लेकिन मैं धामी के साथ साथ अगर ये रिज़ल्ट ऐसे आते हैं जैसे Exit Poll दिखा रहे हैं, तो धामी के साथ साथ मैं कहूँगा कि वहाँ पे मोदी फैक्टर बहुत काम करता है।
हम्म यस।
तो मोदी का एक स्पेशल कनेक्शन है उत्तराखंड के साथ। वहाँ की जो जनता है थोड़ा सा एक जो कहेंगे नेशनलिस्टिक बहुत ही फ्लेवर थोड़ा सा वहाँ पर चलता है उस हिसाब से।
हम्म
तो उस हिसाब से BJP ने वहाँ पे कैंपेन भी अच्छा किया है और कहीं ना कहीं इस रिज़ल्ट में कांग्रेस की जो इंटरनल फाइटिंग थी, Harish Rawat versus Congress high command कह लीजिए, तो वो भी एक फैक्टर इसमें प्ले ज़रूर कर रहा है।
हम्म हम्म हम्म। लेकिन दोनों पार्टी में इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट है, लेकिन आप मोदी के चेहरे में बोल रहे थे कि निर्वाचन लोगों ने वोट दिया, महिला फैक्टर इसको कैसे देखेंगे? हिंदू फैक्टर भी था, तो इसीलिए आप सोचते हैं कि BJP आ सकता है।
बिल्कुल, आ, महिलाओं का फैक्टर बहुत इम्पोर्टेंट है। ये जो BJP ने आ, पूरे इलेक्शन में किसी भी स्टेट में आ, उन्होंने जो एक फैक्टर खास करके मोदी ने जो डिलीवर किया है कि भाई उज्ज्वला की योजना थी, गैस कनेक्शंस थे, लोगों के घर बने हैं, जो पीने का पानी घर घर में टैप वाटर, पहाड़ों में इसकी बहुत दिक्कत होती है, किल्लत होती है, लड़कियों को, महिलाओं को खास करके परिवार में बहुत दूर दूर से पानी लाना पड़ता है, तो इस इस समस्या को उन्होंने एड्रेस किया है।
हम्म हम्म हम्म
जो केदारनाथ धाम है, जो बद्रीनाथ धाम है, इसका जो वहाँ पे नवीनीकरण किया गया है, तो ये भी एक बहुत इम्पोर्टेंट फैक्टर है। कोविड की वेव चल रही थी, दूसरी कोविड वेव चल रही थी, उसके बावजूद हरिद्वार में कुंभ का आयोजन किया गया, तो उस एरिया में इसका बहुत इम्पैक्ट है।
हम्म हम्म।
तो कहीं ना कहीं विमेन फैक्टर, विमेन वोटर्स का फैक्टर एक बड़ी चीज़ है जो कि BJP ने जिसको भुनाया है।